नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम reasoning के प्रैक्टिस सेट में 20 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को देखेंगे जो एसएससी में पिछले सालों में पूछे गए हैं। कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम हो, एसएससी में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी के आधार पर ही क्वेश्चन reasoning के पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर पहला से। क्वेश्चन नंबर पहला देखिए, कशेरुकी का बंदर से वही संबंध है जो संबंध अकशेरुकी का खाली स्थान से है। तो इसमें देखिए कशेरुकी अब कहते किसको है, तो कशेरुकी उसे कहते हैं जो रीढ़ की हड्डी होती है उसे बोला जाता है कशेरुकी। तो इस चार ऑप्शन में से हमें ऐसा ऑप्शन देखना है जिसमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है, अकशेरुकी का मतलब। देखिए स्टार फिश में रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है, तो ऑप्शन नंबर पहला है जो करेक्ट हो जाएगा। मेढक में पाई जाती है, हिरण में भी और सांप में भी, तो इन तीनों में कशेरुकी है। बाकी स्टार फिश है जो वो अकशेरुकी है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, पाँच का जो संबंध सौ से है वही संबंध सात का क्वेश्चन मार्क से है। तो इसको आप वीडियो रोक कर भी कर सकते हैं और कमेंट में अपना आंसर बता सकते हैं। देखिए इसको हम किस प्रकार से बनाएंगे। देखिए यदि हम पाँच का वर्ग कर देंगे तो पाँच का वर्ग हो जाएगा कितना, पच्चीस, और इसमें चार से गुणा कर देंगे तो पच्चीस चौके हो जाएगा सौ। ठीक यही लॉजिक हम इसमें लगाएंगे यदि, तो सात का वर्ग करेंगे तो सात का वर्ग होता है उनचास, और इसमें यदि हम चार से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, नौ चौके छत्तीस, हासिल में आ जाएगी तीन, चार चौके सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, एक सौ छियानवे, जो कि ऑप्शन नंबर चार में दिख रहा है। तो चौथा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। यदि इस प्रकार से नहीं निकलता तो हम दूसरी ट्रिक लगाते। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, माउस का जिस प्रकार से ये लिखा गया है उसी प्रकार से लाइट को क्या लिखा जाएगा। तो यदि हम इसकी नंबरिंग डालेंगे, ये तेरह पर आता है, ये पंद्रह, ये इक्कीस और ये उन्नीस और ये पाँच पर आता है। इसके बाद इसकी यदि हम देखें तो ये ग्यारह पर आता है, ये सोलह पर आता है, ये उन्नीस पर आता है, ये बीस पर आता है और ये तीन पर आता है। तो देखिए हमें स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि इसमें क्या किया है, माइनस दो किया है, इसमें प्लस वन किया है और इसमें माइनस दो किया है और इसमें प्लस वन किया है और इसमें भी माइनस दो किया है। मतलब क्या सीरीज चल रही है, माइनस दो प्लस वन की। तो ठीक इसी प्रकार हम इसमें कर देंगे तो बारह एल, बारह पर क्या आता है इसको हम देखें, बारह नौ सात आठ और बीस। इसमें क्या करना है, पहले हमें माइनस दो करना है, तो बारह में से दो माइनस करेंगे तो दस बचेगा, दस पर आता है जे। इसके बाद नौ में क्या करना है, प्लस एक करना है, तो ए नौ आई पे आता है और आई के बाद दसवा कौन सा हो जाएगा, जे। इसमें दो माइनस करना है तो सात में से दो माइनस करेंगे तो पाँच, पाँच पर क्या आता है, ई आ जाएगा। इसमें प्लस वन करना है तो ये आई आ जाएगा।
और बीस में से क्या करना है, माइनस दो करना है, तो अठारह, अठारह पर आर आता है। तो क्या होता है, J J E I R, J J E I R option दूसरा में दिख रहा है, तो दूसरा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन चौथा, निम्न प्रश्नों में विषम संख्या युग्म को चुनें। देखिए यदि हम ऑप्शन नंबर पहला देखते हैं तो चौदह से उनचास हुआ है, तो यदि ये चौदह है इसको हम क्या करें, दो से काट देंगे तो कितना बचेगा ये सात, और इस सात का वर्ग कर देंगे तो कितना होता है उनचास। ठीक इसी प्रकार इसमें यदि हम देखेंगे तो इसको दो से काटने पर कितना मिलेगा, सोलह को आठ और आठ का वर्ग चौंसठ, तो चौंसठ लिखा हुआ है। इसको काटेंगे तो दस, दस का वर्ग सौ, ये भी लिखा हुआ है। और इसको यदि हम काटते हैं तो ये बारह आएगा और बारह का वर्ग होता है एक सौ चवालीस, जबकि ये किसका है, ग्यारह का है, तो इसलिए ऑप्शन चौथा है वो विषम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, जिस प्रकार डी ए संबंधित है I F से, उसी प्रकार एन के संबंधित है किससे, तो इसके यदि हम नंबरिंग डालें तो ये चार और ये एक पर आता है, इससे कितना हुआ है ये, ये नौ और ये छः, तो यदि हम इसमें डिफरेंस निकालेंगे तो कितना है प्लस पाँच है, और इसमें निकालेंगे तो इसमें भी प्लस पाँच है। तो इसी प्रकार इसमें कर देंगे यदि हम चौदह और ये ग्यारह, यदि हम चौदह में पाँच जोड़ेंगे तो कितना आएगा उन्नीस, उन्नीस पर आता है क्या एस, और इसमें यदि हम पाँच जोड़ेंगे ग्यारह में तो सोलह, सोलह पर आता है पी। तो एस पी ऑप्शन पहला में है, तो पहला ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छठवां देखिए, किसी निश्चित कूट भाषा में इस इसको ये लिखा जाता है, तो उसी भाषा में थर्सडे को क्या लिखा जाएगा। तो इसमें यदि हम ध्यान से देखेंगे तो इसमें देखिए दो अक्षर है जो उसको आगे पीछे किया है, एस को आगे कर दिया, टी को पीछे कर दिया, ए को आगे कर दिया, आर को पीछे कर दिया। ये देखिए इनको क्या किया है, आगे पीछे किया है। तो उसी प्रकार हम इसको भी करेंगे, यदि क्या करेंगे, एच आगे आ जाएगा, टी पीछे चला जाएगा, इसके बाद आर आगे चला जाएगा, यू पीछे चला जाएगा, फिर इसके बाद में डी आगे चला जाएगा, एस पीछे चला जाएगा और वाई आगे आ जाएगा, ए पीछे चला जाएगा। इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, तो वही ऑप्शन हम देख लेंगे। दूसरा ऑप्शन दिख रहा है तो दूसरा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, एक साइकिल चालक तीस किलोमीटर उत्तर दिशा में जाकर, देखिए ये स्टार्टिंग पॉइंट हो जाता है, तो यहाँ से उत्तर ऊपर होगा तो तीस किलोमीटर उत्तर में जाएगा। इसके बाद में क्या होगा, पूरब दिशा में मुड़ा और चालीस किलोमीटर गया, तो पूरब इस साइड होगा तो चालीस किलोमीटर पूरब में चला जाएगा। इसके बाद वह दाएं मुड़ेगा, दायां नीचे होगा और बायां ऊपर होगा, तो दाएं मुड़ा कितना, बीस किलोमीटर ये दाएं मुड़े गया। इसके बाद में फिर वह अनंतता दाएं मुड़ता है और चालीस किलोमीटर जाता है। तो इसके बाद यदि ये दाएं मुड़ेगा तो इस साइड में आएगा इसका दायां, ये कितना जाएगा, चालीस जाएगा। तो अभी बीस ये है तो बीस ये होगी।
बीस ये होगी और ये दस नीचे बच जाएगी। तीस है टोटल तो बीस ऊपर दस नीचे हो जाएगी। तो अब वह पूछ क्या रहा है, इसको हम थोड़ा और बढ़ा लेते हैं। तो क्या है, तदनुसार वह अपने आरंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। देखिए आरंभिक स्थान ये है और है कहाँ पर, वो ये यहाँ पर है। तो ये कहाँ, यहाँ से यहाँ की दूरी कितनी है, दस किलोमीटर। तो ऑप्शन दूसरा है जो वो राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, ई बी की बहन है। तो देखिए ई है जो बी की बहन हो जाएगी। ए है सी का पिता है, ए सी का पिता है, बी सी का पुत्र है। जो बी है वो क्या है, सी का पुत्र है। तो बी है जो वो किसका पुत्र हो जाएगा, ये सी हो जाएगा, सी का पुत्र हो जाएगा बी। और ए है जो वो सी का पिता है, तो इसके ऊपर ए हो जाएगा, वो किसका पिता है, सी का पिता है, तो इसको भी कर लेंगे। तब ए का ई से क्या संबंध है, तो ए का ई से क्या संबंध है, तो देखिए ये पिता है, पिता के पिता क्या कहलाते हैं, दादा। तो ऑप्शन नंबर पहला में है, तो पहला ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, दादा या नाना। क्वेश्चन नंबर नवा देखिए, पी क्यू आर एस और टी में एस आर से बड़ा है। देखिए एस है जो वो किससे बड़ा है, आर से बड़ा है, लेकिन टी जितना नहीं है। देखिए टी सबसे ऊपर चला जाएगा, एस है जो आर से बड़ा है तो एस इधर आ जाएगा और आर नीचे आ जाएगा। इसके बाद में क्यू सिर्फ पी से बड़ा है, जो क्यू है वो किससे बड़ा है, पी से, तो ये क्यू हो जाएगा और ये पी हो जाएगा सबसे नीचे। अब उसमें सबसे छोटा कौन है, तो सबसे छोटा कौन सा है, देखिए तो टोटल सभी बैठ गए, पाँच है, P Q R S T, जहाँ पाँच है तो सभी बैठ गए, तो सबसे छोटा कौन है, पी हो जाएगा। तो पी होने सबसे छोटा पी है, तो ऑप्शन नंबर पहला है जो वो राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, दसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित दिए गए संख्या श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। यदि हम देखिए इसमें डिफरेंस निकालेंगे, इसमें डिफरेंस कितने का है, इसमें दो का है और इसमें कितने का है, छः का है। इसके बाद इसमें यदि हम देखेंगे तो इसमें कितने का है, बारह का है। और इसके बाद यदि हम इसमें डिफरेंस देखेंगे तो इसमें कितने का हो जाएगा, ये बीस का है। तो ये अब इसमें यदि हम डिफरेंस का डिफरेंस देखें तो इसमें कितना चार, इसमें छः, इसमें आठ, तो आठ के बाद कितना होगा ये देखिए ये चार है, ये छः का डिफरेंस है, ये आठ का है, तो आठ के बाद कितना होगा दस, दस का होगा, तो दस यदि बीस में जोड़ेंगे तो तीस होगा। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कौन सी संख्या, इसमें डिफरेंस कितने का होगा, इसमें डिफरेंस यदि हम देखें तो तीस का होगा। तो पचासी में यदि हम तीस जोड़ते हैं पाँच और एक सौ ग्यारह, जो कि ऑप्शन नंबर चौथा में है। तो चौथा ऑप्शन राइट आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा? एक सौ ग्यारह। देखिए डिफरेंस का डिफरेंस देखना है क्योंकि इससे कुछ समझ में नहीं आएगा। देखिए दो, इसमें चार का, इसमें छः का, इसमें आठ का, तो डिफरेंस का डिफरेंस देखने के बाद यह आंसर निकल आएगा आसानी से। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित दिए गए संख्या श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? देखिए यदि हम इसकी नंबरिंग डालेंगे तो ये दो चार छः, इससे कितना हुआ है ये चार आठ और ये बारह। तो इसमें यदि हम देखेंगे तो इसमें कितना जोड़ा है, देखिए दो, इसमें प्लस दो है, इसमें प्लस चार है और इसमें प्लस छः है, मतलब दो प्लस चार प्लस छः करना है, तो यही हम इसमें कर देंगे छः बारह अठारह। तो छः में दो जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा और बारह में बारह में कितना जोड़ना है चार, तो बारह और चार कितना होता है सोलह, सोलह पर आएगा पी, और अठारह में छः जोड़ेंगे तो कितना होता है चौबीस, चौबीस पर आता है एक्स। एच पी एक्स कौन से ऑप्शन में है? तो पहले ऑप्शन में दिख रहा है, तो पहला ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, यदि एम का अर्थ डिवाइड है, के का अर्थ है माइनस और आर का अर्थ है प्लस और टी का अर्थ है गुणा, तो निम्नलिखित समीकरण का मान बताइए। तो यदि हम देखें इसमें बारह है तो टी, टी का मतलब क्या है, टी का मतलब है गुणा, तो टी का मतलब हम गुणा कर देंगे और एम का मतलब क्या है डिवाइड है, तो इसमें हम बारह से भाग दे देंगे। फिर आर आ जाएगा तो आर का मतलब है प्लस, प्लस का मतलब सोलह हो जाएगा और के का मतलब है माइनस, तो ये चौदह कर देंगे। अब देखिए बोर्ड मास के नियम के अनुसार पहले डिवाइड होता है तो बारह से बारह काट देंगे तो कितना बचेगा आठ एकम आठ और ये चौदह बचेगा। अब यदि हम इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा ये प्लस का दो और आठ और दो कितना हो जाएगा दस, जो कि ऑप्शन नंबर तीन में है, तो तीसरा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, निम्नलिखित दिए गए संख्या श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी? तो यदि हम इसको देखेंगे तो इसमें देखिए पाँच को पहले लिख दिया है और छः से ये स्टार्टिंग के दो है जो ज्यों के त्यों लिखे हैं। देखिए चौबीस दिख रहा है, ये अड़सठ दिख रहा है, तो ठीक है यही लॉजिक हम इसमें भी लगा देंगे यदि, तो दो और संतानवे ज्यों के त्यों लिख देंगे, इसका मतलब दो सौ संतानवे जो कि ऑप्शन नंबर पहला में है, तो पहला ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। स्टार्टिंग के दो ज्यों के त्यों हैं, बाकी पीछे का एक आगे लिख दिया है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, सभी कैलकुलेटर घड़ियाएँ हैं। देखिए सभी जो कैलकुलेटर है वो क्या है, घड़ियाएँ हैं, तो घड़ी के लिए हम जी बना लेंगे। इसके बाद में क्या है, सभी फ़ोन घड़ियाएँ हैं, तो घड़ियाओं के अंदर ही क्या है, फ़ोन है। और सभी घड़ियाएँ हैं जो वो क्या है, टेलीविज़न है, तो टेलीविज़न ये हो जाएगा। अब इसमें यदि हम निष्कर्ष निकालते हैं तो इसमें क्या निष्कर्ष निकलेगा, देखिए सभी जो फ़ोन है टेलीविज़न है, तो देखिए अंदर से यदि हम बाहर आते हैं तो वो किसमें होता है, सभी में होता है।
अंदर से बाहर सभी में और बाहर से, सॉरी, अंदर से बाहर जाएंगे, सॉरी, बाहर से अंदर जाते हैं तो कुछ में आता है, ये कुछ में आ जाएंगे यदि हम यहाँ से यहाँ जाएंगे। अब पूछा क्या है, देखिए सभी फ़ोन टेलीविज़न है, तो फ़ोन अंदर है और टेलीविज़न बाहर है, तो इसका मतलब ये सभी में आएगा, तो पहला ऑप्शन अनुसरण हो जाएगा। इसके बाद दूसरा यदि देखें तो कुछ टेलीविज़न कैलकुलेटर है, तो बाहर से अंदर आते हैं तो कुछ में आता है। तो देखिए कुछ टेलीविज़न है जो वो कैलकुलेटर है, तो टेलीविज़न ऊपर है और कैलकुलेटर अंदर है, तो ये अंदर से बाहर से अंदर आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ये भी अनुसरण करेगा, कुछ में हो जाएगा। तो पहला और दूसरा अनुसरण कर रहे हैं, इसका मतलब ऑप्शन नंबर पाँचवा सही हो जाएगा। एक बार फिर से देखिए, यदि यहाँ इस इधर से अंदर से बाहर से अंदर जाते हैं, ये बाहर से अंदर जाते हैं तो कुछ में आता है और अंदर से बाहर आते हैं तो सभी में आता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, सार्थक क्रम के रूप में इसको हमें दर्शाना है। तो इसमें देखिए सबसे पहले क्या आता है, यदि हम देखें इसको तो सबसे पहले क्या आ जाएगा, कली, इसके बाद में फल, इसके बाद में परागकण, एक मिनट ये गलत हो रहा है। देखिए सबसे पहले आ जाएगा क्या, कली, इसके बाद में फूल, फूल के बाद में एक कौन से ऑप्शन है, पाँच है, ये दो है। फूल के बाद में क्या आ जाएगा, परागकण, चार नंबर। इसके बाद में ये हो जाएगा, देखिए अब क्या बचा है, फूल और फल और फूल बचा है, फल और बीज बचा है। तो देखिए पहले आ जाएगा क्या, परागकण के बाद में फल, वो फल के लास्ट में क्या आ जाएगा, बीज। तो इसको हम जमाएंगे यदि तो ये पाँच है, दो है, इसके बाद में ये चार है, फिर ये एक है, ये तीन है। तो बावन चार सौ तेरह कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, चौथा में है, तो चौथा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, प्रिया का जन्मदिन ग्यारह अप्रैल को मंगलवार को है। उसी वर्ष में रानी का जन्मदिन सप्ताह के किस दिन आएगा यदि रानी का जन्म तीन अगस्त को है। तो देखिए अप्रैल से हमें जाना है अगस्त तक। तो देखिए सबसे पहले तो क्या करेंगे, अप्रैल के कितने दिन बचे हैं, उन्नीस। इसके बाद में देखिए अप्रैल के बाद में मई, मई के कितने हैं, इकतीस, जून के तीस हो जाएंगे। देखिए अप्रैल के बाद अप्रैल, मई, जून, जून के बाद जुलाई, जुलाई के कितने हो जाएंगे, इकतीस, और जुलाई के बाद अगस्त, अगस्त के कितने हो जाएंगे ये तीन। तो इनको हम सभी को जोड़ेंगे तो तीन और एक ये इन सभी को जोड़ने पर नौ और एक दस हो जाएगा, दस और चार चौदह हासिल में आ जाएगी एक, तीन और तीन छः और तीन नौ, नौ और एक दस, दस और एक ग्यारह, एक सौ चौदह दिन आ जाएंगे। तो इसमें हम क्या करेंगे, सात से भाग देंगे, सात एकम सात हो जाएगा, ये चार बचेगा, फिर ये चार उतार लेंगे, तो सात छः बयालीस, मतलब कितने, दो दिन शेष बचेंगे। कितने बच रहे हैं, दो दिन शेष बच रहे हैं। शेषफल कितना है, दो, तो दो दिन हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए यदि ग्यारह को मंगल है तो दो दिन इसमें जोड़ेंगे तो मंगल के बाद क्या हो जाएगा, बुध, और बुध के बाद गुरुवार। तो तीन अगस्त को कौन सा दिन होगा, गुरुवार। चौथा ऑप्शन है जो वो राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, घड़ी की सुइयाएं पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर कितने डिग्री का कोण बनाएगी। देखिए इसकी ट्रिक होती है साठ इंटू साठ इंटू घंटा माइनस ग्यारह इंटू मिनट और डिवाइड में होता है दो। तो देखिए इसमें साठ का गुणा कर देंगे पाँच में माइनस ग्यारह गुणा पंद्रह, देखिए छः पंचे तीस, ये तीन सौ हो जाएगा, और पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह, एक सौ पैंसठ में से तीन सौ माइनस तीन सौ में से एक सौ पैंसठ माइनस करेंगे तो ये कितना बचेगा, ये पाँच बचेगा, ये नौ है तो नौ में से ये जाएगा तो तीन बचेगा, और ये दो है, दो में से एक जाएगा तो ये एक बचेगा, एक सौ पैंतीस। अब एक सौ पैंतीस में हम दो से भाग देंगे तो कितना बचेगा, ये ये छः हो जाएगा, ये सात हो जाएगा और ये पाँच हो जाएगा, मतलब सड़सठ पॉइंट पाँच ऑप्शन दूसरा में है, तो दूसरा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, नीचे एक घन की तीन अवस्थाएं दर्शाई गई हैं, अंक पाँच के विपरीत कौन सा अंक आएगा। देखिए पाँच हम देखेंगे यदि इन दोनों में से एक संख्या कॉमन देखेंगे तो इन दोनों में कॉमन संख्या कौन सी है, पाँच ही दिख रही है, तो पाँच को हम इसके बाद क्या करते हैं, इसको क्लॉकवाइज घुमाते हैं। तो पहले हम इससे देखेंगे तो ये पाँच है, इसके बाद में क्लॉकवाइज तीन जाएगा, इसके बाद में छः आ जाएगा, और इसमें यदि हम देखें तो पाँच है, पाँच के बाद में ये हो जाएगा चार और ये दो। देखिए कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, पाँच डबल है, तो पाँच का मतलब यहाँ पर क्या आएगा, एक, तो ऑप्शन नंबर चौथा है, तो चौथा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। यदि वो पूछता है छः के विपरीत तो दो, तीन के विपरीत चार, पाँच के विपरीत जो सी संख्या नहीं दिखती है उसको हम ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, एक मनुष्य में हमेशा होता है, तो मनुष्य में क्या होगा, दांत, आंख, हाथ या हृदय। तो मनुष्य में हमेशा क्या होता है, हृदय, ऑप्शन नंबर चौथा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, देखिए क्विज टेबल का क्वेश्चन है ये, इसमें हमें क्वेश्चन मार्क के स्थान पर बताना है। तो यदि हम इसको देखेंगे तो ये देखिए ये दो का वर्ग है, ये चार का, तीन का और ये पाँच का। इसमें यदि एक का वर्ग, सात का, छः का, नौ का, तो हम इसमें वर्ग की कुछ ट्रिक लगाएंगे। तो इसका दो का वर्ग लिख लेंगे यदि हम, ये दो का है, ये चार का है, ये तीन का है और ये पाँच का है। यदि हम इन सभी को जोड़ने पर कितना मिलेगा, छः, छः और तीन नौ, नौ और पाँच चौदह। तो जबकि चौदह अंदर लिखा है तो यही लॉजिक हम इसमें लगाएंगे यदि, तो ये तीन का है, ये सात का है, ये छः का है और ये एक का एक ही होता है। सात और तीन दस, दस और छः सोलह, सोलह और एक सत्रह, सत्रह ऑप्शन तीसरे में है, तो तीसरा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।